हाय फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे तरोई की बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी। ये सब्ज़ी खाने में इतनी टेस्टी होती है कि ये बच्चे और बड़े सभी बहुत पसंद करेंगे और ये बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाती है। तो फिर चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए कुकर में हम दो बड़ी चम्मच ऑयल लेंगे। मैंने यहाँ पर सरसों का तेल का यूज़ किया है। तो जब तेल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डालेंगे एक छोटी चम्मच जीरा, दो चुटकी हींग और जीरा और हींग को थोड़ा सा भून लेंगे। तो साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, जिनको मैंने लंबा कट कर लिया है। और लहसुन को हम भून लेंगे। हम इसको कच्चा नहीं रखेंगे, हमें इसको थोड़ा सा ब्राउन होने तक भूनना है। तो लहसुन हमारा अच्छे से भुन गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, इनको भी मैंने लंबे पीसेस में कट कर लिया है। प्याज आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग किसी भी शेप में कट कर सकते हैं और प्याज को भी हम गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे। इस सब्जी को बनाते समय हमें ध्यान रखना है कि प्याज को हमें कच्चा नहीं रखना है, इसको हमें थोड़ा अच्छे से भून लेना है। तो ये देखिए प्याज अभी हमारा अच्छे से भुना नहीं है, तो अभी हम इसको और थोड़ा सा भून लेंगे। तो कुछ ही मिनटों में हम देखेंगे प्याज भी हमारा अच्छे से भुन गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर लेंगे। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से सब्जी का कलर बहुत ही अच्छा आएगा। साथ ही कश्मीरी लाल मिर्च खाने में तीखी भी नहीं होती है। नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। थोड़ा सा पानी ऐड करके इन मसालों को भी हम अच्छे से भून लेंगे। तो मसालों को हमें तब तक भूनना है जब तक कि ये अच्छे से ऑयल ना छोड़ दें। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर। तो थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि मसालों ने भी अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर, जिनको मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। और टमाटर को हम सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। हम इनको लगातार चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। तो थोड़ी ही देर में आप देखेंगे कि टमाटर भी हमारे अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो से तीन हरी मिर्च, इनको हम लंबा कट करके डालेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा कटोरी चना दाल, जिसको मैंने एक घंटे के लिए पानी में भिगो दिया था, जिसे ये साइज़ में लगभग डबल हो गई है। चना की दाल डालने से सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और इसको डालकर हम अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको ढककर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। गैस की फ्लेम को हम धीमा रखेंगे। तो लगभग दो से तीन मिनट हो गए हैं और इनको हम एक बार अच्छे से चला लेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा केजी तरोई। इसको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। आप चाहें तो इसको छोटा बड़ा किसी भी साइज़ में कट कर सकते हैं। तरोई डालकर हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इनको लगातार चलाते हुए एक मिनट तक खुला पकाएंगे। एक मिनट के बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी। पानी हम यहाँ पर ज़्यादा यूज़ नहीं करेंगे। इसको एक बार फिर से अच्छे से चला लेंगे। मैंने यहाँ पर लगभग चौथाई गिलास पानी का यूज किया है, क्योंकि पकने पर तरोई भी पानी को छोड़ती है। अब हम कुकर के ढक्कन को बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम इसमें चार सीटी लगने देंगे। चार सीटी आने के बाद हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा कर लेंगे।
और धीमी आंच पर हम इस पर दो से तीन सीटी और लगने देंगे। फिर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और प्रेशर कुकर की गैस को आराम से निकलने देंगे। तो ये देखिए प्रेशर कुकर की गैस निकल गई है। अब हम सब्जी को चेक करेंगे। तो ये देखिए लग रही ना सब्जी कितनी अट्रैक्टिव। आप इसको गर्मा गर्म चपाती और जीरा राइस के साथ सर्व करेंगे, खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। बाय।